ओम गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 channel में आपका स्वागत है। मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको मोर तंत्र में उल्लेखित धन, दौलत और पैसा आकर्षित करने के एक अत्यंत सरल और आसान टोटके के बारे में बताने जा रही हूँ। यह टोटका इतना सरल है कि इसका प्रयोग एक बच्चा भी आसानी से कर सकता है। हिंदू धर्म में हमेशा मोर और मोर पंख का संबंध भगवान श्री कृष्ण, भगवान कार्तिकेय और लक्ष्मी माता से जुड़ा हुआ है। मोर पंख का इस्तेमाल करके बहुत सारे टोटके किए जाते हैं। इस टोटके में मोर पंख का इस्तेमाल नहीं किया गया है, लेकिन मोर के पैरों के नीचे की मिट्टी का इस्तेमाल किया जाता है। अब मैं आपको इस टोटके के अत्यंत आसान विधि के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। अगर आपको अचानक या एक्सीडेंटली कहीं पर भी मोर दिखाई देता है तो आपको जहाँ पर मोर के पैरों के निशान दिखाई देते हैं वहाँ से थोड़ी सी मिट्टी उठानी है और उस मिट्टी को अपने घर पर ले आना है। फिर उस मिट्टी को के सामने धूप और दिया प्रज्वलित करना है और उसे एक चांदी के लॉकेट में या डिब्बी में रखना है या लाल रंग के कपड़े के टुकड़े में बांधकर जहां आप अपना पैसा या गहने रखते हो वहां पर रख देना है। ऐसा करने से आपके घर या धंधे में हमेशा पैसे का आकर्षण होता रहेगा। नमूने के तौर पर मैंने यह मिट्टी सफ़ेद रंग के कागज़ पर रखी है, लेकिन आपको यह मिट्टी चांदी के लॉकेट में या डिब्बी में या लाल रंग के कपड़े में लपेटनी है। इस टोटके के प्रयोग में किसी भी प्रकार की पूजा विधि या मंत्र जाप की आवश्यकता नहीं है और यह प्रयोग आप कभी भी कौन से भी दिन कर सकते हो जब आपको एक मोर अचानक दिखाई देगा। मित्रों, अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।